हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel platform of study पे। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में GK/GS के टॉप 30 क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके आगामी आने वाली NMDC workman परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और इन सवालों को नोट कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि हमने अभी से तैयारी इसलिए शुरू कर दी है ताकि हम चार हज़ार टॉपिक को कवर कर सके जीके में, क्योंकि 70 नंबर की जीके आनी है फील्ड अटेंडेंट में और 50 नंबर की जीके आनी है टेक्निकल वाले में। तो जीके का बहुत ज़्यादा अहम रोल है आपके सिलेक्शन में, तो जीके हम ज़्यादा फोकस करके चलेंगे। और मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, संडे मंडे नहीं सॉरी मंडे ट्यूसडे वेनसडे यानी सोमवार मंगलवार बुधवार को जीके की क्लास चलेगी, बृहस्पतिवार को थर्सडे को रीजनिंग की क्लास चलेगी और फ्राइडे को हमारी मैथमेटिक क्लास चलेगी। उसके बाद सैटरडे को हम टेस्ट लिया करेंगे, आपका जो भी हम क्वेश्चन कराएंगे उसका एक टेस्ट लिया करेंगे और संडे को आपको हम मौका दिया करेंगे अपनी पढ़ाई को रिवीजन करने का। इस हिसाब से हमारा हफ्ते का पूरा प्लान रहा करेगा और बीच में हम टेक्निकल क्लास भी शुरू करेंगे, बाद में टेक्निकल क्लास शुरू होंगी। फिलहाल अभी हम नॉन टेक्निकल क्लास पे ज़्यादा फोकस हम करके चलेंगे, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर भी किया कीजिए। और जो लोग नए चैनल आए हैं, जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं, अगर वीडियो अच्छा लगे, कंटेंट अच्छा लगे तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरा टेलीग्राम चैनल यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक मेरे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। क्योंकि जो वीडियो की पीडीएफ है, जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। कल वाली वीडियो की जो पीडीएफ है आपको आज भी मिल जाएगी थोड़ी देर में, ठीक है, साढ़े आठ नौ बजे तक आपको पीडीएफ मैं दे दूंगा आपको, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। और आज के जो क्वेश्चन है हिंदी इंग्लिश दोनों में है। कल मैंने हिंदी में दिया था, आज हिंदी इंग्लिश दोनों में, और किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन है, भारत में सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? Who appoints जजेस of Supreme Court and High Court in India? Very very important question. इस टाइप के पॉलिटिकल क्वेश्चन जो होते हैं वनडे एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, अपॉइंटमेंट वगैरह से कौन किसका अपॉइंट करता है, तो इनको हम अच्छे से लेके चलेंगे सबको, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारे प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है? Which is the largest state of India? Very important question. One day exam में इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं छोटे मोटे एग्जाम्स में। तो फ्रेंड्स जो भारत का सबसे बड़ा राज्य है वो है आपका राजस्थान, और अगर सबसे छोटा पूछेगा तो आप आंसर लेंगे गोवा। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर है वो है राजस्थान, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। राजस्थान में सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी भी है जिसका नाम है अरावली पर्वत श्रेणी, जहाँ से साबरमती नदी निकलती है, ये भी आपको याद रखना है। और एक यहाँ पे गुरु शिखर है, इसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है, जहाँ पे जैनों का मंदिर भी है, वो भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, जल्लीकट्टू बुल लड़ाई डैश में होती है। Jallikattu bull fight takes place in. तो जल्लीकट्टू वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस टाइप के सवाल, ये सवाल काफ़ी आया है एग्जाम में, तीन चार सालों में देख रहा हूँ सवाल काफ़ी पूछा रहा है एग्जाम्स के अंदर। तो जल्लीकट्टू लड़ाई है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बाद में काफ़ी लताड़ भी लगाया था कि इस टाइप के ये जो फेस्टिवल है बंद होने चाहिए, जो जानवरों को हम हैरेस करते हैं। तो फ्रेंड जो जल्लीकट्टू लड़ाई है ये फेमस है तमिलनाडु में, तो राइट आंसर होगा हमारा तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, जड़ों से पत्तियों तक पानी और खनिजों के परिवहन के लिए कौन सा संयंत्र ऊतक जिम्मेदार है? Which plant tissue is responsible for transport of water and minerals from roots to the leaves? तो फ्रेंड्स इस ये साइंस का वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है वो हमारा जाइलम।
ऑप्शन नंबर सेकंड। और ऑप्शन नंबर टू दिया हुआ है फ्लोएम। तो फ्लोएम जो हमारा जो जो प्लांट हमारे फूड बनाते हैं उसको जो डिस्ट्रीब्यूट करने का कार्य करता है वो फ्लोएम करता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? Which is the longest dam in India? Very important question आ गया। तो सबसे लॉन्गेस्ट डैम जो सबसे लंबा बांध है भारत का वो है कौन सा? हीराकुंड बांध, ऑप्शन नंबर सी। अभी किस नदी पर है, किस रिवर पर है, तो आपको रखना है महानदी। और कौन से स्टेट में है, तो यह है उड़ीसा में, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन था? Who was the first chief election commissioner of India? Very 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 important question, समझ लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर वो है Sukumar Sen, option number B. और अगर आपसे पहले लोकसभा अध्यक्ष पूछेगा तो उसका आंसर हो जाएगा जीवी मावलंकर, ये प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे, ठीक है ना, लोकसभा स्पीकर थे ये। अगला क्वेश्चन है, प्लासी की लड़ाई डैश के बीच लड़ी गई थी। Battle of Plassey was fought between. Plassey की लड़ाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लड़ाई थी इंडिया में, इसके बाद से ही अंग्रेजों ने पूरे हमारे भारत में कब्जा करना शुरू कर दिया था। तो प्लासी की लड़ाई पहले जो हुई थी किनके बीच में हुई थी? ये हुई थी सिराजुद्दौला ब्रिटिश सेना के बीच में, ऑप्शन नंबर बी। और कौन से ईयर में हुई थी, इसका ईयर भी आपको रखना, बैटल ऑफ प्लासी जो हुआ था 1757 में हुआ था, 1757, क्योंकि ईयर भी एग्जाम से पूछे जाते हैं डायरेक्ट। प्लासी की लड़ाई हो गया, बैटल ऑफ पानीपत हो गया, ये सब पूछे जाते हैं आपसे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम भारतीय प्रायोगिक अंतरिक्ष अनुसंधान उपग्रह था। India first India experimental space research satellite was. तो ये NMDC ने ही इस सवाल को पूछा था जब लास्ट टाइम मैनेजमेंट का पेपर हुआ था, तो ये NMDC का ही सवाल है, ये वहाँ से लिया है मैंने। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर वो है एप्पल। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो एप्पल है, लेकिन इस क्वेश्चन का जो रॉन्ग आंसर है वो है आर्यभट्ट। अक्सर इस क्वेश्चन का आंसर लोग आर्यभट्ट लगा के आ जाते हैं कि पहला उपग्रह हमने आर्यभट्ट ही छोड़ा था, सबसे पहले जो उपग्रह था सैटेलाइट था हमारा वो आर्यभट्ट था, जिसको 1975 में लॉन्च किया गया था। तो स्टूडेंट लगता है इसका आंसर यही होगा, लेकिन उसने प्रायोगिक पूछा है, ठीक है ना, तो इसका आंसर आपको एप्पल हो जाएगा, जो कि एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है ये हमारा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? Which is the largest coffee producing state of India. तो सबसे ज़्यादा कॉफ़ी प्रोड्यूस होती है यहाँ पे, अरेबिक कॉफ़ी ज़्यादा होती है हमारे यहाँ पे, और ये होती है सबसे ज़्यादा कर्नाटका में, ऑप्शन नंबर बी। और मैं भी कॉफ़ी का काफ़ी शौकीन हूँ, कॉफ़ी मुझे बहुत पसंद है, आप लोगों को भी पसंद होगी। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन क्रिकेट टूर्नामेंट नहीं है? Which of the following is not a cricket tournament. तो आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ने से पूछा नहीं है, यानी तीन क्वेश्चन, तीन जो ऑप्शन होंगे वो होंगे, एक ऑप्शन हमारा नहीं होगा, वही हमारा सही आंसर होगा। तो इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल जानते हैं क्रिकेट से संबंधित है, ये हम जानते हैं। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी ये भी क्रिकेट से संबंधित है, काफ़ी पुरानी ट्रॉफी है ये। विजय हजारे ट्रॉफी, अभी हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी कौन जीता है? महाराष्ट्र जीता है। किसको? नहीं, मुंबई जीता है, किसको हरा के? यूपी को हरा के। तो विजय हजारे ट्रॉफी तो क्रिकेट की, यानी इसका जो राइट आंसर वो है और इंडियन सुपर लीग आईएसएल। अभी आईएसएल किससे संबंधित है, तो ये भी आपको रखना है, ये संबंधित है फुटबॉल से।
और आईपीएल मैच अगले महीने शुरू होने ही वाले हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, डायनामाइट का आविष्कार निम्नलिखित में से कौन है? Who among the following are the inventors of dynamite. तो जो डायनामाइट का आविष्कार है वो सब जानते होंगे, उसका राइट आंसर अल्फ्रेड नोबेल। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं के नाम पर, इन्हीं को ट्राइब्यूट देने के लिए एवरी ईयर नोबेल प्राइज दिए जाते हैं सिक्स फील्ड में। कितने फील्ड में? छह क्षेत्रों में नोबेल प्राइज दिए जाते हैं, ठीक है। तो इन्होंने किसी खोज की थी? डायनामाइट की खोज की थी। और जो नोबेल प्राइज की शुरुआत हुई थी ये भी आपको रखना है, कब से हुई थी? 1901 से। और मैरी क्यूरी ऐसी पहली साइंटिस्ट थी जिनको फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों में नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है ना। ये पहली महिला ऐसी थी। अगला क्वेश्चन है, और भारत नोबेल प्राइज किसको मिला? सब जानते हैं सीवी रमन को नाइनटीन थर्टी में मिला था, ठीक है ना, जब उन्होंने रमन इफेक्ट की खोज की थी। ट्वेल्व क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम किस खनिज से प्राप्त की जाती है? From which minerals is aluminium obtained. तो मिनरल्स वाले क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम NMDC में जा रहे हैं, उसका फुल फॉर्म ही है नेशनल मिनरल्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। तो मिनरल्स का ही सारा काम होता है वहाँ पे, तो मिनरल्स की नॉलेज हमको होनी चाहिए, किससे क्या प्राप्त किया जाता है, क्या ऑब्टेन किया जाता है। तो जो ये हमारा एल्यूमिनियम का जो और होता है कौन सा होता है? वो होता है हमारा बॉक्साइट, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, नोबल गैस आवर्त सारणी के निम्नलिखित समूहों में से किससे संबंधित हैं? Noble gases belongs to which of the following groups of the periodic table. तो पीरियोडिक टेबल से सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस टाइप के एग्जाम्स में। तो जो नोबल गैस होती हैं इनका क्या होता है, इनका जो वैलेंसी होती है वो एट होती है और ये नॉन एक्टिव गैसेस होती हैं और ये ग्रुप नंबर एटीन में पाई जाती हैं। राइट आंसर होगा एटीन, ऑप्शन नंबर टू में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, फ़ारेनहाइट और सेल्सियस किस तापमान पर समान हैं? At which temperature are Fahrenheit and Celsius equal? Very very important question, ये सवाल काफी एग्जाम्स में आता है, बहुत ज्यादा आता है सवाल ये। तो फ्रेंड्स आपको रखना minus forty degree, option number second. तो माइनस फोर्टी पे फ़ारेनहाइट एंड सेल्सियस इक्वल हो जाते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? Where did Kuchipudi dance begin? तो फ्रेंड्स हमारे इंडियन क्लासिकल जो हमारा डांस है, टोटल एट क्लासिकल डांस है, उसमें से एक हमारा कुचिपुड़ी भी है। जो कुचिपुड़ी है ये बिलोंग्स करता है कहाँ से? आंध्र प्रदेश से। तो राइट आंसर होगा हमारा आंध्र प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? Which society was founded by Swami Dayanand Saraswati? तो फ्रेंड्स स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। तो राइट आंसर होगा हमारा आर्य समाज, ऑप्शन नंबर बी। कब किया था? तो नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, ठीक है ना। कहाँ पे? बॉम्बे में। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के पास डैश के समान शक्तियां और कार्य हैं। The president of India has same powers and functions are. तो पॉलिटी का भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन रिसेंटली काफी बार पूछा गया एसएससी के द्वारा भी, एमटीएस में भी सवाल आया था, तो एमटीएस लेवल का ही पेपर आपका आएगा, वर्कमैन का भी, ठीक है। तो फ्रेंड जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं इनके पास जो पावर होती है वो ब्रिटेन की रानी के समान होती है, यानी queen of Britain. Right answer होगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है। What are the religious text of Tripitaka? Very important question friend. Tripitaka बहुत पूरा पूछा गया एग्जाम्स के अंदर। तो त्रिपिटक है ये संबंधित है बौद्ध ग्रंथ से, तो राइट आंसर होगा बौद्ध, ऑप्शन नंबर डी, बुद्धिस्टों से संबंधित है त्रिपिटक, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव भाग नहीं लेता है? Who among the following does not take part in the election of the president of India? तो फ्रेंड्स जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है उसमें तो राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, होते हैं, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, ये भी होते हैं, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य ये भी होते हैं, संसद सदस्य मनोनीत यानी नॉमिनेटेड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ये इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, डैश फेफड़ों से हृदय तक ऑक्सीजन युक्त रक्त पहुंचाता है। Dash carries oxygenated blood from lungs to heart. तो लंग्स टू हार्ट जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है हमारा, इसको कौन लेके जाता है? इसको लेके जाता है पल्मोनरी आर्टरी यानी फुफ्फुसी धमनी, ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य की समुद्री तट रेखा सबसे लंबी है? Very important question again, which state has the longest coastal line in India? तो सबसे लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन है वो है गुजरात की, ऑप्शन नंबर सेकंड। और सेकंड नंबर किसकी है? सेकंड नंबर पर है आंध्र प्रदेश की, नंबर टू पे आंध्र प्रदेश है, ठीक है ना। और टोटल नाइन स्टेट की हमारी कोस्टल लाइन है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, 1857 यानी अठारह सौ सत्तावन के सैन्य विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? Who was the governor general of India at the time of the military rebellion of 1857? Very important question again. अठारह सौ सत्तावन क्रांति से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर एग्जाम्स में। और उस समय जो हमारा जो गवर्नर जनरल था भारत का वो कौन था? वो था लॉर्ड कैनिंग। तो राइट आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, सीमांत गांधी यानी फ्रंटियर गांधी के नाम से कौन जाने जाते थे? Who was known as frontier Gandhi? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में आया हुआ है। तो फ्रंटियर गांधी के नाम से जाने जाते थे वो खान अब्दुल गफ्फार खान जाने जाते थे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इन्होंने लाल कुर्ती मूवमेंट भी चलाया था और ये पहले नॉन इंडियन थे जिनको भारत रत्न अवार्ड भी दिया गया था, ठीक है ना। जब पार्ट, पार्टीशन हुआ था तो ये पाकिस्तान चले गए थे ये। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of Indian National Congress? Again very important question. तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो संस्थापक थे, फाउंडर थे, वो थे हमारे A O Hume, option number B. और कब इसको फाउंड किया गया था? तो 1885 में, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी और पश्चिमी घाट के जंक्शन पर कौन सी पहाड़ियां स्थित हैं? Which hills are located at the junction of eastern and western Ghats? तो ईस्टर्न वेस्टर्न घाट का जंक्शन है, वहां पे कौन सी पहाड़ी पाई जाती है? वो पाई जाती है नीलगिरी की, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये कहा था। Swaraj is my birth right, where was it? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लोगन था ये, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और इसको मैं लेके रहूंगा। आपको याद होगा किसने कहा था, अगर आप इतिहास पढ़ा होगा अच्छे से तो ये कहा था किसने? लोकमान्य तिलक ने, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति बनने की योग्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या है? What is the minimum age to qualify to become the president of India? तो फ्रेंड्स मिनिमम एज से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और आपका राज्यपाल हो गया, मुख्यमंत्री हो गया, लोकसभा का सदस्य बनना है, राज्यसभा सदस्य बनना है, इसकी मिनिमम एज क्या होती है? ये क्वेश्चन अच्छे अच्छे एग्जामों में पूछे गए हैं, बड़े बड़े एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसकी नॉलेज आपको होनी चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर है वो है thirty five year, option number C, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? By what name was the Chhattisgarh region known in ancient times? और छत्तीसगढ़ का ही एग्जाम है, तो छत्तीसगढ़ की थोड़ी नॉलेज में आपको देते रहूंगा बीच बीच में, जाके वहां से अगर क्वेश्चन को बन गया छत्तीसगढ़ से रिलेटेड तो ये ऐसे ही बनेगा, इससे ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं बनेगा, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का जो प्राचीन नाम था इतिहास में माना जाता है, वो माना जाता है दक्षिण कौशल, ऑप्शन नंबर डी। अगर आप रामायण देखा होगा तो साउथ कौशल किसको दिया गया था? लव को दिया था, किसको दिया गया था, या मुझे बताइएगा। अगला क्वेश्चन है सेकंड लास्ट क्वेश्चन, दुनिया के सबसे पुराने पशु के जीवाश्म डिकेंसनिया किस राज्य में खोजे गए थे? यह भी करंट अफेयर क्वेश्चन है और रिसेंटली क्वेश्चन एनटीपीसी ने पूछ भी लिया है। The world's oldest animal fossil Dickinsonia were discovered in which state? तो ये जो जीवाश्म फॉसिल खोजा गया है ये खोजा गया है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। और मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस दिन मनाया जाता है? On which day is national voters day celebrated? Very very important question, ये सवाल बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो नेशनल वोटर्स डे ये 25 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है हमारे भारत में। तो फ्रेंड्स ये हमारे टॉप 30 क्वेश्चन समाप्त होते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी उसको लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे टेलीग्राम चैनल यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। और पीडीएफ जो कल की वीडियो पीडीएफ है अभी आपको 9 बजे तक टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे कल नेक्स्ट वीडियो में।